Hello students, my name is Rudra Pratap Singh and today I am going to teach you about capacitors. Students, ये आपके class 12th के physics के पार्ट वन का जो पहला यूनिट है इलेक्ट्रोस्टैटिक, उसका पार्ट है ये। तो इस क्लास को शुरू करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ उसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि जैसे ही हम कोई वीडियो अपलोड करें उसकी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल पाए। इसके अलावा स्टूडेंट्स, आप लोग हमारे चैनल पर जाके उसकी प्लेलिस्ट में ऑर्गेनिक chemistry, इनऑर्गेनिक chemistry और आपकी physics के लेक्चर्स देख सकते हैं और उससे अपनी नॉलेज इम्प्रूव कर सकते हैं, जो आपको एग्ज़ाम में काफ़ी हेल्प करेगा। तो चलिए फिर शुरू करते हैं आज की क्लास। तो capacitor, capacitor is a system of two conductors separated by an insulator. इसका मतलब ये है स्टूडेंट्स कि जो capacitor है उसमें आपके दो कंडक्टर रहेंगे, इनके बीच में आपका कोई इंसुलेटर फील्ड रहेगा। इस अरेंजमेंट को हम लोग capacitor बोलते हैं। इसके बाद फिर capacitance क्या होता है? capacitance स्टूडेंट, जो आपका capacitor है वो कितना अमाउंट ऑफ चार्ज स्टोर कर सकता है, इसी को हम लोग बोलते हैं capacitance. तो the amount of charge that a capacitor can store is known as capacitance. And what is capacitor? Capacitor is a system of two conductors separated by an insulator. तो capacitor में स्टूडेंट्स आपके पास दो प्लेट्स होती हैं जिन पे आपका चार्ज तो इक्वल होता है लेकिन साइन जो है वो अपोजिट होता है। मतलब अगर एक पे प्लस टू कूलम का चार्ज है तो दूसरे पे माइनस टू कूलम का होगा। मैग्नीट्यूड सेम होता है, बस साइन अपोजिट होगा, मतलब एक आपका पॉजिटिव होगा और एक नेगेटिव होगा। इसके बाद बात करते हैं कि आपके पास मान लीजिए दो प्लेट हैं, एक पे आपका चार्ज जो है वो Q है और जो दूसरा है उसके ऊपर आपका चार्ज है माइनस क्यू। तो नेट चार्ज जो capacitor पे होता है वो हमेशा क्या होता है? ज़ीरो। तो मान लेते हैं कि V आपका potential डिफरेंस है टू प्लेट्स के बीच में। Let V be the potential difference between plates of a capacitor. तो जो उसका capacitance C है उसका फॉर्मूला क्या हो जाएगा स्टूडेंट्स? C इक्वल्स टू हो जाएगा आपका Q बाई V। इस फॉर्मूले को याद रख लीजिए, इसको नोट कर लीजिए, ये आपके न्यूमेरिकल में यूज़ होता है। तो C equals to Q by V हो गया, तो उससे Q की वैल्यू क्या आ गई आपकी? CV। ये दोनों आपके फॉर्मूले हैं।
इसके बाद कोई भी अगर capacitor दिया हुआ है आपके पास तो उसका जो capacitance है वो किन चीज़ों पर डिपेंड करता है। Factors on which capacitance of a parallel plate capacitor depends. तो जो आपका capacitance है स्टूडेंट्स वो तीन चीज़ों पर डिपेंड करता है। जो capacitance है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है area A of the plate, inversely proportional होता है to the distance d between the plate, small d है यहाँ पे, and directly proportional to the dielectric strength K. तो अगर आप तीनों को कंबाइन करें तो जो सी होता है वो प्रोपोर्शनल किसके आ जाएगा, एरिया के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, डिस्टेंस के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है और डाइलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ के के भी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। तो आपका आ गया C proportional to K A by D. ये जब आप प्रोपोर्शनलिटी हटाएंगे तो इसकी जगह आपका एक कांस्टेंट आ जाएगा जो होता है साइलम नॉट। तो जो इन तीनों का कंबाइन करके जो हमारे पास फॉर्मूला आया है वो आया है C equals to epsilon naught K A by D, जहाँ पे साइलम नॉट आपका एब्सोल्यूट परमिटिविटी है जिसकी वैल्यू 8.854 इंटू टेन की पावर माइनस ट्वेल्व होती है। ए आपका एरिया ऑफ द प्लेट्स है, के आपका डाइलेक्ट्रिक कांस्टेंट है और जो आपका स्मॉल डी है वो डिस्टेंस बिटवीन द प्लेट्स है। इसके बाद इस फॉर्मूले का प्रूफ देख लेते हैं student, C equals to epsilon naught A by D. ये आपका एग्जाम में कई बार पूछा जा चुका है। तो मान लेते हैं कि हमारे पास दो प्लेट्स दी हुई थी, एक के ऊपर आपका चार्ज प्लस क्यू था, दूसरे के ऊपर चार्ज माइनस क्यू था। इनके बीच की जो डिस्टेंस है वो स्मॉल डी है। जो आपका इलेक्ट्रिक फील्ड ई है वो पॉजिटिव से निगेटिव प्लेट की तरफ डायरेक्टेड है और ए आपका एरिया ऑफ द प्लेट है। तो इन सारी चीज़ों को कंबाइन करके अब हम देखते हैं कि फॉर्मूला क्या आया है। आप वीडियो को पॉज करके जो स्टेटमेंट लिखे हुए हैं उनको पढ़ सकते हैं। तो we know that electric field E between two plates. तो ये आपने फॉर्मूला पिछले चैप्टर में पढ़ रखा है इलेक्ट्रिक फील्ड वाले में कि अगर दो आपके कंडक्टर दिए हुए हैं, एक की सरफेस चार्ज डेंसिटी सिग्मा है, दूसरे की माइनस सिग्मा है, तो जो उनके बीच में इलेक्ट्रिक फील्ड है उसका आपका फॉर्मूला आ जाता है E equals to sigma by epsilon naught. और सिग्मा आपका सरफेस चार्ज डेंसिटी होती है, सिग्मा इक्वल्स टू क्या होता है स्टूडेंट्स, क्यू बाई ए।
तो इसको अगर आप कंबाइन करेंगे तो ई आपका था sigma by epsilon naught, sigma by epsilon naught की जगह सिग्मा की जगह आपने क्यू बाई ए लिख दिया है। इसके बाद हमें पोटेंशियल ग्रेडियंट पढ़ रखा था कि E equals to V by D होता है। तो V equals to क्या हो गया आपका ई डी। इस चीज़ को हमने यहाँ पे रखा। फिर E की वैल्यू जो हमारी Q by epsilon naught A आई थी, इसको हमने उठा के इस पे रख दिया। तो जो हमारा V का फॉर्मूला आ गया वो आ गया साइलम one upon epsilon naught Q D by A. अब हमें पता है स्टूडेंट्स कि C equals to Q by V होता है। V की वैल्यू आपकी आ गई है one upon epsilon naught Q D by A. इसकी वैल्यू उठा के आप V की जगह लिख सकते हैं। अब आपका Q और Q कट जाएगा, A आपका ऊपर चला जाएगा, साइलम नॉट भी ऊपर चला जाएगा। तो जो आपका नेट फॉर्मूला आया है स्टूडेंट्स वो आ गया है C equals to epsilon naught A by D. यही आपको प्रूफ करना था। साइलम नॉट आपका एब्सोल्यूट परमिटिविटी होती है जिसकी वैल्यू 8.854 इंटू टेन की power minus twelve coulomb square per newton per metre square होता है। ये आपका जो फर्स्ट चैप्टर पढ़ाया था इलेक्ट्रिक फील्ड एंड चार्जेस, हमने उसमें भी बताया था आपको। अब अगर जो आपकी प्लेट्स दी हुई हैं उनके बीच में मान लीजिए एयर की जगह कोई मटेरियल भरा है, कोई डाई इलेक्ट्रिक भरा है जिसकी डाई डाई इलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ आपकी के है। If the plates have dielectric slab of strength K between them, then C equals to K epsilon naught A by D, जहाँ पे K आपका अगर एयर दिया हुआ है, मतलब प्लेट्स के बीच में कुछ भी फील्ड नहीं है, मतलब एयर है, तो डाई इलेक्ट्रिक कांस्टेंट की वैल्यू वन हो जाती है। तो ये आपका प्रूफ था C equals to epsilon naught A by D फॉर्मूले का। इसके बाद हम लोग बात करते हैं कॉम्बिनेशन ऑफ capacitor का। तो जो इसमें आपका सबसे पहला कॉम्बिनेशन है वो सीरीज़ का है। तो मान लीजिए आपको दो capacitor दिए हुए थे C1 और C2, जो आपके सीरीज़ में कनेक्टेड थे।
अब सीरीज़ में आपका करंट सेम होता है और पोटेंशियल डिवाइड होता है। तो C1 का जो पोटेंशियल है वो V1 है और C2 का पोटेंशियल V2 है। तो जो नेट पोटेंशियल V हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, V1 plus V2। Series में स्टूडेंट्स करंट सेम रहती है, पोटेंशियल ऐड होता है। तो V की जगह हम लोग Q बाई C रख देंगे और V1 की जगह Q बाई C वन रख देंगे, V2 की जगह Q बाई C टू रख देंगे, क्योंकि हमें पता है कि Q इक्वल्स टू सी वी होता है, तो V इक्वल्स टू आपका Q बाई C हो जाएगा। यहाँ से आपका Q कट जाता है और one upon C equals to one upon C one plus one upon C two आता है। अब स्टूडेंट्स इस तरह का फॉर्मूला आपने रेजिस्टेंस में देखा था, जब रेजिस्टेंस पैरेलल में लगते हैं तो इस तरह ऐड होते हैं, लेकिन capacitor सीरीज़ में इस तरह से ऐड होते हैं। वन अपॉन सी मतलब equivalent capacitance equals to one upon C one plus one upon C two. इसके बाद जो हमारे पास दूसरा कॉम्बिनेशन है, दूसरा कॉम्बिनेशन है हमारे पास students combination of capacitors in parallel. तो मान लीजिए दो capacitor आपके अगर पैरेलल में लगे हुए हैं, एक आपका C1 है, एक आपका C2 है। पैरेलल में आपका वोल्टेज सेम होता है स्टूडेंट्स, तो जो नेट वोल्टेज है वो V1 है। पहले वाले capacitor पे जो चार्ज है आपका वो Q1 और माइनस क्यू वन है। दूसरे वाले capacitor पे जो चार्ज है वो Q2 और माइनस क्यू टू है। अब पैरेलल में आपका करंट डिवाइड होती है। अगर इस तरह से दो आपके पैरेलल में लगे हैं तो यहाँ पे जो करंट आएगी वो दो में डिवाइड हो जाती है और फिर से कंबाइन हो जाती है। तो यहाँ पे जो नेट चार्ज हो जाएगा दोनों capacitance का मिला के वो आपका हो जाएगा Q equals to Q one plus Q two. और आपको पता है कि Q equals to C V होता है, तो Q की जगह आपने सी वी रख दिया, Q1 की जगह सी वन वी रख दिया, वोल्टेज दोनों के अक्रॉस V ही होगा, और Q2 की जगह सी टू वी रख दिया। तो जो नेट capacitance C आ गया आपका वो आ गया C one plus C two. ये आपका फॉर्मूला तब यूज़ होता है जब capacitor पैरेलल में लगे हों। रेजिस्टेंस में आप लोग ये फॉर्मूला सीरीज़ के लिए यूज़ करते थे, लेकिन capacitance में पैरेलल में यूज़ होता है।
अब बात करते हैं हम हमारे अगले टॉपिक की, जो है एनर्जी स्टोर्ड इन capacitor. हमने ये तो बात कर ली कि capacitance का फॉर्मूला क्या होता है, सीरीज पैरेलल में लगे होते हैं तो क्या होता है, अगर उनके बीच में कोई डाइलेक्ट्रिक मटेरियल भरा हुआ है तो capacitance पे क्या फ़र्क पड़ता है। अब हम बात करते हैं कि आपका जो capacitor है वो कितनी एनर्जी स्टोर कर सकता है। तो मान लीजिए कि आपको एक capacitor दिया हुआ है, उस capacitor पे जो चार्ज है एक प्लेट पे आपका प्लस क्यू है, दूसरे प्लेट पे माइनस क्यू है। उनका जो capacitance है वो सी है और वी जो है वो पोटेंशियल डिफरेंस है उनके बीच में। तो क्यू आपका सी वी के बराबर होता है, Q equals to C V आपको बता रखा है। तो वहाँ से V equals to क्या हो गया स्टूडेंट्स, Q by C। अब आपने एक फॉर्मूला और पढ़ा था कि जो पोटेंशियल V होता है वो W बाई Q होता है। ये हमने जब आपको पोटेंशियल वाला चैप्टर पढ़ाया था तो उसमें बताया था। तो इस फॉर्मूले से W इक्वल्स टू क्या हो गया, VQ। अब मान लेते हैं कि पहले capacitor अनचार्ज था, उसको हम लोगों ने dQ चार्ज दिया, तो W इक्वल्स टू हमने VQ फॉर्मूला पढ़ा है अभी, तो उसी से dW इक्वल्स टू हो जाएगा VdQ। अब V इक्वल्स टू क्या है, Q बाई C। V की जगह हमने Q बाई C रख दिया। अब हमने दोनों तरफ इंटीग्रेट कर दिया टोटल वर्क डन निकालने के लिए। तो जो आपका टोटल वर्क डन हो जाएगा गिविंग चार्ज Q, वो क्या हो जाएगा, W equals to zero to Q, Q by C D Q. तो यहाँ से W equals to one upon C आप कॉमन ले लेंगे, zero to Q, Q D Q आ जाएगा। अब स्टूडेंट्स हम लोग इंटीग्रेट करेंगे इसको, इसको आपको इंटीग्रेट करना है। तो आपका अगर Q डी क्यू दिया हुआ है तो उसका इंटीग्रेशन क्या हो जाएगा, Q स्क्वायर अपॉन टू। क्यों? क्योंकि अगर हम लोग फॉर्मूला देखें तो इंटीग्रेशन टी डी टी क्या होता है, T square by two. Same उसी से क्यू डी क्यू का क्या हो जाएगा, Q square by two. Limit है आपकी ज़ीरो टू क्यू।
तो जो आपका फाइनल फॉर्मूला आ गया W equals to one upon C Q square by two, या फिर अगर हम इसको कंबाइन करें तो आपका W equals to half Q square by C आ जाएगा। अब हम लोग Q की जगह सी वी रख देंगे। अगर अब हम दो नए फॉर्मूले बना रहे हैं इसी का यूज़ करके, तो अगर आप इसमें Q की जगह सी वी रख देंगे तो जो आपका फॉर्मूला आता है W equals to half C V square आता है। और अगर आप V equals to Q by C रख देंगे तो जो W आता है वो हाफ क्यू वी आता है। तो जो आपके वर्क डन के तीन फॉर्मूले आ गए स्टूडेंट्स, W वर्क डन आपका एनर्जी के बराबर होता है, तो एनर्जी हो गई हाफ सी वी स्क्वायर या फिर हाफ क्यू वी और half Q square by C. ये तीन फॉर्मूले हैं जो energy stored in a capacitor देते हैं, जिसका यूज़ आप लोग न्यूमेरिकल में करेंगे। आप लोग वीडियो को पॉज करके इन फॉर्मूले को यूज़ करने के लिए नोट कर लीजिए। अब हम कुछ और इम्पोर्टेंट फॉर्मूले देख लेते हैं इस चैप्टर के। जो आपका साइलम होता है, साइलम equals to epsilon naught R होता है। साइलम आपका क्या है? Permittivity of a medium. Epsilon R क्या है? Relative permittivity of a medium with respect to air और वैक्यूम। दूसरा जो डाइइलेक्ट्रिक कांस्टेंट आपको बताया था स्टूडेंट्स, के की वैल्यू होती है साइलम बाई साइलम नॉट। इसके अलावा के का आपके पास एक और फॉर्मूला है, K equals to C by C naught होता है, जहाँ पे सी आपका है capacitance विद डाइइलेक्ट्रिक, ये हमने लिख रखा है। दूसरा आपका सी नॉट है, सी नॉट है आपका capacitance with air in between the plates. तो के आपका जो है वो सी बाई सी नॉट आ गया। तो ये आपके कुछ इंपॉर्टेंट फॉर्मूले थे डाइइलेक्ट्रिक कांस्टेंट के। आई होप कि आपको capacitor समझ में आ गया होगा। आप इस वीडियो को एक बार फिर से देख लीजिएगा तो आपको चीज़ें और क्लियर हो जाएंगी। आप इस वीडियो को लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें ताकि उनको भी इसका बेनिफिट मिल पाए। Thank you for watching the video.